जोहां गुलाम रसूल बल्यावी की ओर से सेना के जरीए भारते जुनता पार्टी को घेरने का काम किया गया ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जुर्म को छिपाने के लिए सेना का सहरा लेती है बीजेपी बीजेपी के वोट के लिए खून का सौदा किया गुलाम रसूल बल्यावी की ओर से बायान दिया गया सेना के नाम पर उत्ते जुना फैराती है भारते जुनता पार्टी तो बीजेपी को घेरते नजर आए गुलाम रसूल बल्यावी उन्होंने सेना का नाम लेते हुए भारते जुनता पार्टी पर आरोप लगाए उनको आड़े हाथ लिया आपको बताते चलें कि उन्होंने कहा जर्म को छिपाने के लिए सेना का सहारा लेती है भारते जुनता पार्टी बेज़पी के वोट के लिए खून का सौधा करती है फिलाल बाइट भी हम आपको सुनाएंगे कि क्या कहना है गुलाम रसूल बल्यावी का लेकिन इससे पहले जो उनके द्वारा दिया गया बयान है वो हम आपको बता रहे हैं उन्होंने साफ कहा कि जुर्म को छिपाने के लिए भारते जुनता पार्टी सेना का सहारा लेती है पाकिस्तान के नाम पर पाकिस्तान दिखा कर देश के बहुत संखिक भाईयों के बीच जो मुस्लिम अल्ब संखिकों के परती नफरत का भावा पैदा सेना के जवानों की बिर्ता को भी भारतिये जंता पार्टी ने भना करके उतेजना फैलाई है सेना पर तो मुकमल विश्वास है क्यों नहीं रहेगा गर्ब के साथ ना नाम पूछते ना धर्म पूछते वर्दी देख करके गर्ब के साथ भारत का हर धर्म का बच्चा अपने सेना को सेलूट करता है तो वहें गुलाम रसूल बल्यावी के और से साफ तोर पर कहा गया है कि मैंने अपने बायान में कुछ भी गलत नहीं कहा है विवादित बायान पर फिल बोले रसूल बल्यावी मैंने अपने बायान में कुछ गलत नहीं कहा दिमांड जो किया है वो डिमांड ये किया है के साहब पाकिस्तान के नाम पर पाकिस्तान दिखा कर देश के बहुत संखिक भाईयों के बीच जो मुसलिम अल्ब संखिकों के परती नफरत का भाव आप पैदा कर रहे हो तो आप 30% फाउज में सेना में मुसल्मान के बच्चों को जगा दे दो हमने डिमांड तो देखे आपको फिलहाल हम बता रहे हैं किस तरह से गुलाम रसूल बल्यावी के ओर से विवादत बायान दिया गया उन्होंने कहा कि मैंने अपने बयान में कुछ भी गलत नहीं कहा है उन्होंने सेना का सहारा लेकर बीजेपी पर आरोप लगाए उन्होंने कहा कि बहुत संख्यकों के बीच जहर फैलाने का काम बीजेपी करती है और यही काम भारते जनलता पार्टी शुरुवाती दौर से ही करते आई है उन्होंने 30% का जो आरक्षन है वो फिलहाल देने की बात कही है उन्होंने मुस्लमानों को और बहु संख्यकों को भड़काने का कम